लेपरोस्कोपिक सरजरी जैसा कि आप जानते हैं की होल सरजरी होती है जो छोटे-छोटे छिद्रों से या की होल से करी जाती है इसका में एडवांटेज है कि ट्रॉमा कम होता है पेन कम होता है रिकवरी जल्दी होती है ब्लेड लॉस बिलकुल ना के बराबर होता है तो लेप्रोस्कोपिक सर्जरी स्पेस्लाइशन हम इस्तमाल करते हैं आज कल ज्यातर सर्जरीज के लिए और जो मेरी फील्ड है वो एब्डोमन या पेट से संबंदित है आज हम मिल रहे हैं क्योंकि हम डिसकस करना चाहते हैं एक कॉमन सर्जिकल प्रॉब्लम जो पेशेंट् काफी कॉमनली पाई जाती है और लोग दुविधा में रहते हैं कि क्या इसका कोई मेडिकल इलाज है या सर्जिकल इलाज है और वो प्रॉब्लम है हर्निया हर्निया वैसे कई प्रकार का होता है बहुत डिफरेंट टाइप्स अफर्निया है लेकिन जनरल सर्जरी से जो यह प्रॉब्लम है हमसे वही पर और वही रिस्टिट करेंगे तो एबडॉमन के हिसाब से हर्निया बेसिकली तीन प्रकार का होता है या थ्री में टाइप्स के होते हैं उसमें जो फस्ट और स्कॉमन टाइप अफर्निया है वह है इंगोइनल हर्निया इंग्वाइनल, इंग्वाइनल रीजन कौन सा होता है, इंग्वाइनल रीजन होता है, जांग और पेट जहां पर जुड़ते हैं उसको इंग्वाइनल रीजन कहते हैं, पर सबसे पहले हमको ये शब्द समझना है कि हर्निया क्या चीज है, जब कोई चीज जो इसको कुछ सी इमाए या boundaries मिली होई है उन boundaries से अगर वो बाहर निकल जाती है तो हम कहते हैं उस चीज का हरनिया हो गया कि एक common example से समझें कि कि आपका एक bathroom है जिसमें चार दिवारे हैं और आपका तॉलिया एक दिवार पर टंगा हुआ है कि उस दिवार में एक छेद हो जाता है और तॉलिये का एक हिस्सा उस छेद से बाहर लटक जाता है और सड़क पर चलने वालों को नज़र आ रहा है तो यह हो गया इस दिवार के अंदर तॉलिये का हरनिया क्योंकि तॉलिये को bathroom के अंदर होना चाहिए था यही चीज पेट पर लादू होती है आपकी मास पेशियों में जब भी कहीं weakness हो या एक hole हो जाए तो जो चीज मास पेशियों के अंदर रहनी चाहिए थी यानि कि आते इंटस्टाइन वो उस hole के रास्ते निकल कर skin के नीचे आकर एक bulge या swelling बना लेती है उसे हरनिया कहते हैं तो ऐसी कोई सी भी जगा जहां पर weak muscles हो या किसी कारणवश weak हो जाए या previous surgery की वज़े से कोई छेद या defect रह जाए वहां से intestine निकल कर skin के नीचे पहुँच जाती है और एक swelling बनाती है एक ऐसी swelling जो आप महसूस करेंगे खड़े होने से बढ़ जाती है लेटने से कम हो जाती है खासने से बढ़ जाती है इस swelling को हरनिया कहते हैं तो हरनिया अपने आप में एक defect है एक छेद है और क्योंकि यह defect है और एक छेद है इसी लिए इसका कोई medical treatment नहीं है हमको यह defect यह चेद surgery के द्वारा ही बंद करना है surgical options क्या-क्या है उसके बारे में बाद में discuss करते हैं पहले समझते हैं कि हरनिया जो हम शुरू में कह रहे थे commonly कितने प्रकार का होता है abdomen से समंदित तो पहला inguinal हरनिया inguinal region हो गया पेट और जांग का जोड़ यहां पर पुर्षों और महिलाओं में एक inguinal canal होती है जो जलम से होती है और यह एक वीक एरिया शुरू से ही माना जाता है और बढ़ती उमर के साथ साथ ही और वीक होता है और यहां पर जब मसल्स वीक हो जाती है तो अंदर की आथ निकल कर ऐसे बाहर और फिर नीचे अंड़ कोश की तरफ चली जाती है यह होता है इंगवाइनल हरनिया यह पुर्षों में मेल्ली पाए जाता है और कॉमनली इन मेल्स दूसरा एक और कॉमन टाइप ऑफ हरनिया है अंबलाइकल हरनिया नाभी का हरनिया आपने देखा होगा कुछ बच्चों में और महिलाओं में पुरुषों में खासकर वो महिला और पुरुष जिनका वजन कुछ ज्यादा है और जिनके अंदर कुछ ऐसे चीज हो चुकी है जैसे प्रग्लेंसी जिससे पेट के अंदर का प्रेशर बढ़ गया था उन पेशे कि जो नाभी की खाल है उसके नीचे की मसल्स सेपरेट हो जाती है और अंदर से इंटस्टाय निकलकर बहार आकर ऐसे फूल जाती है यह हो गया नाभी का हर्निया बच्चों में भी पाए जाता है नूबॉंस नवजात में भी पाए जाता है अगर छोटे बच्चों में होत है तो जातर हम वेट करते हैं दो या तीन साल तक अगर तब भी नहीं भरता है तो फिर operation की आवाशक्ता पढ़ती है बड़े लोगों में तो जातर पढ़ती है यह दूसरा type of हर्मिया हो गया umbilical हर्मिया अब एक तीसरा और common type उसे कहते हैं incitional हर्मिया जहां पर पहले कुछ सघरी हो चुकी हो कुछ caesarian हो चुका हो लेडीच के अंदर पेट के सघरी किसी भी प्रकार से आतों के लिए prostate के लिए appendix के लिए किसी भी प्रकार के पेट की सघरी जिसमें चीरा दिया गया हो और टांके लगे हो वो एरिया नॉर्मल एब्डॉमिनल मसल से कमजोर रहता है और कुछ परसंटेज संभावना रहती है दो परसंट पांच परसंट के फ्यूचर में उस एरिया में मसल्स वहां पर कमजोर होकर गैप हो जाए और वहां पर हर्निया डेवलक हो जाए इसे कहते हैं इंसीजनल हर्निया तो तीन कॉमन टाइप आफ हर्णिया जो हमने देखे उसमें इंग्वाइनल, अमलाइकल और इंसीजनल क्या लक्षण होते है हर्णिया के और आप कब कंसल्ट कर सकते हो एक ही मेन लक्षण है जिसकी वजह से आपको कंसल्ट करने के जरूत पड़ेगी और वह कि जब भी आप महसूस करें, के पेड़ या जांगों के उपर वाले हिससे में कोई côt discussion कोई ऐसा बल्ज है जो एक समान नहीं रहता है घटता या बढ़ता है जो लेट ने कर रह झाता है खड़े होने से बढ़ जाता है खासने से बढ़ जाता है जादा चलने से बढ़ जाता है और कभी कभी दर्द भी बन जाता है लेकिन अराम करने से फिर ठीक हो जाता है तो यह जो swelling और bulge है जिसका size change होता रहता है यह एक तरह से इंगित करती है diagnosis of हर्णिया की तरफ और आपको फिर सर्जन से consult करना चाहिए swelling के अलावा जो चीज आपको तकलीब दे सकती है वो rare conditions में कभी कभी जो चीज हर्णिया की swelling पैदा कर रही है जैसे की पेट के अंदर की एक fat की चर्वी होती है उसको momentum कहते है या छोटीयात या बढ़ियात का हिस्सा जो भी उस छेट के रास्ते बाहर निकल कर आता है वो अगर कभी कभी फस जाए और वापिस अंदर ना जा पाए तो काफी सेवियर पैन करता है यह एक emergency condition होती है तो नॉर्मल कंडीशन में तो हर्णिया की swelling घटती और बढ़ती रहती है लेकिन अगर कभी वो बिल्कुल fix हो जाए और painful हो जाए तो वो एक emergency situation होती है जिसमें आपको तुरंद कंसल्ट करना होता है पस यही दो लक्षण है जो आपको बताते हैं कि आपके अंदर हर्णिया की संभावना है और आपको कंसल्ट करना चाहिए डियाग्नोसिस कंफर्म करने के लिए हर्णिया की कोई खास investigation की ज़रूत नहीं होती है क्लीनिकल एक्जामिनेशन जो डॉक्टर करता है भही इसकी डियाग्नोसिस को कंफर्म कर देता है लेकिन फिर भी यह रूल आउट करने के लिए के पेट के अंदर कुछ और बिमारी या दिक्कत तो नहीं है एक अल्ट्रासाउंड करवाये जा सकता है कभी कभी हर्निया के पेशेंट्स में पित की थेली की पत्री निकलाती है कभी पिशाप के रस्ते की दिक्कत निकलाती है कभी गदूत की दिक्कत निकलाती है तो इस तरह की कोई दिक्कत हर्निया के साथ को एक्जिस्ट तो नहीं कर रही उसको रूल आउट करने के लिए अ और कोई radiological investigation करा जा सकता है लेकिन ऐस सच अगर हर्निया की diagnosis बनानी हो तो सिर्फ clinical examination अपने आप में sufficient है तो हर्निया क्या होता है हमने समझा मासपेशियों में weakness या कोई छेद जहां से आते भाहर निकलती हो हर्निया के लक्षा क्या हो सकते हैं हमने देखे कि वहाँ पर swelling है जो गटती या बढ़ती रहती है कितने प्रकार का होता है तीन commonly प्रकार हमने समझ लिए अब आती है कि हम इ मैंने पहले भी बताया कि हर्निया क्योंकि एक defect है एक छेद है एक weakness area में तो उसको हम medicine से ठीक नहीं कर सकते Surgery ही एक मात्र उपाय है हर्निया को repair करने के लिए हर्निया में कौन सा word आएगा repair repair of हर्निया करना है आपको और यह repair करने के लिए Surgery ही होगी हर्निया की Surgery करते हैं तो जो defect होता है उसको repair करने के साथ साथ जाधा तर एक जाली या mesh लगाने की आवशक्ता भी होती है जो उस छेद को या muscle के weakness को अच्छे से बंद करके strength दे सके कि इसको हम implant कहते हैं यह जाली नॉर्मली जिस material की बनी होती है वो polypropylene होता है और lifelong body के अंदर रहता है मास पेशियों का एक हिस्सा बनकर और उसको strength देता है हर्निया की Surgery दो प्रकार से संभाव है एक जो conventional तरीका होता है जिसमें पूरा बकायदा चीरा लगाया जाता है इसकेन को separate करते हैं मसल्स को repair करते हैं ओपर से मैश रखते हैं और फिर सकेन को बंद कर देते हैं यह हो गई conventional open surgery यही अब तक होती आए थी काफी समय कैसे हो रही है सफल है इसमें कोई वो नहीं है दोबारा होने के संभावना होती है थोड़ी बहुत आप एक परसेंट दो परसेंट कह सकते हैं लेकिन एक खास disadvantage जो उपन स्रजरी का है वो है पेन और फिजिकल एक्टिविटीज का restriction जब भी हर्निया की स्रजरी होती है मरीज को बताया जाता है कि भाई जो दर्द और खिचाव है यह दो से तीन हफता या कभी-कभी डिड़ महीना भी रह सकता है और लगबग और लगबग तीन महीने के लिए किसी भी प्रकार का जुकने का या भारी वजन वाला कार है जैसे पानी की बाल्टी उठाना मेज कुर्सियां खिसकाना साइकल चलाना स्कूटर में किक मारना यह चीज़ें अवाइड करनी चाहिए यही इसके दो मेंड डिसडवांटेज जो आप समसरते हैं इनको दूर करने के लिए अब जो सरजरी प्रचलित है वो है लेप्रोस्कोपिक या की होल सरजरी यह तीन यह चार छोटे छोटे की होल से करी जाती है इसमें हम हर्निया की साइट तक पहुंचते हैं और वहां पर अंदर से एक special mesh होता है उसको रखते हैं और टैकर्स इक special instruments होते हैं जिनकी हेल्व से हम mesh को वहाँ पर fixed कर देते क्योंकि इसमें इसकें के उपर पूरा लंबा कट नहीं आता है मास पेशियों को खीच-खीच के बानकर रिपेर नहीं करा जाता है इसलिए इसमें पेन पोस्ट ऑपरेटिवली बहुत कम रहता है चार से पास दिन या मैक्सम हफते भर के अंदर पेशन्ट अपने आपको बिल्कुल नेर्मल महसूस करता है फिजिकल एक्टिविटीज का रिस्ट्रिक्शन नहीं होता है अगले ही दिन से सर्जरी के अगले ही दिन से चलना फिरना उठना बैटना जुकना सीणियां चड़ना उतरना इत्यादी सभी अलाउड होता है आप सारे काले कर सकते हैं और लगबग एक हफ्ते बाद जब वो छोटे-छोटे की होते हैं उन पर एक टांका या स्टेपलर लगा होता है जब वो रिमूव कर देते हैं तो उसके बाद आप नॉर्मल एक्टिविटीज या ओफिस कर सकते हैं अपनी काड राइब कर सकते हैं टू विलर ड्राइब कर सकते हैं वजन उठा सकते हैं मतलग के किसी प्रकार का फिजिकल एक्टिविटी रिस्टिक्शन हफता 10 दिन के बाद नहीं होता जो कि ओपन सरज़री में लगबग तीन महिने के लिए होता है तो मेन एडवांटेज दुर्बीन विधी सेजरी का रहा कि पोस्ट ऑपरेटिवली अर्ली रिकवरी लेस पेन नो रिस्टिक्शन सॉफ फिसिकल अगर हर्निय का ओपरेशन नहीं करवाते हैं अगर आपको लगता है किसा आप कब जरूरत पड़ती है और ना करवाओं तो क्य हो कि नॉर्मली हर्निया अपने आप में कोई लाइफ थ्रेटनिंग डिफेक्ट या डिजीज नहीं है लेकिन जैसा कि मैंने कहा कभी कभी इस डिफेक्ट के थू जो चीज आती है और वापिस अंदर चली जाती है अगर वो इसमें आकर फैस जाए तो वो एक अमरजेंसी सि लेकिन वापिस लोटके नहीं जा पाया ऐसे में अब आतों में रुकावट पैदा होगी और आतों के इस हिस्से में सडन भी पैदा हो सकती है गैंगरीन और वो एक लाइफ थ्रेटनिंग सिचुशन बन जाती है जिसमें फिर बकायदा ओपिन सरजरी करनी पड़ती है आतो स्टेज जो एक दिन का था वो बढ़कर साथ दिन या दस दिन का हो जाता है तो यही एक कॉंप्लिकेशन है जिसके डर की वजह से एडवाइस करा जाता है कि समय रहते हुए हर्णिया की सजरी करवा ले क्योंकि इसके बारे में प्रेडिक्शन करना असंभव है कि किस पेश जो नाभी के होते हैं उनमें डिफेक्ट छोटा होता है कभी-कभी उसमें फस जाती है उसको करवाना चाहिए जंदी सर्द्री इंग्वाइनल हर्णिया जो में ली समय के साथ साथ बनते हैं और और अज में पाए जाते हैं कभी-कभी उनके अंदर फिजिकल फिटनेस जाता है कि साथ मुझे तकलीफ है खिचाव मैसूस होता है तो वो अपने आप में एक इंडिकेशन है सज्वी करने का अब कभी-कभी मण में आता है के हर्णिया क्यों हो जाता है कि यह तो मालूम है कि वीक्नेस के वजए से हुआ पर क्या कुछ कुछ ऐसे कॉन्ट्रिब्यूटिंग फेक्टर्स हैं जिनकी वज़एसे यह वीक्नेस बड़ती है या हर्णिया के चांस बढ़ते हैं कुछ factors हैं ऐसी कोई भी चीज जो पेट के अंदर का प्रेशर बढ़ाती है वो हर्निया होने की संभावना को बढ़ाती है सांस की बिमारी, लंबी खासी, सिगरेट स्मोकिंग, पिशाप के रस्ते में रुकावट, क्रोनिक कॉंस्टिपेशन, ओबेसिटी या मोटापा, प्रेग्नेंसी, प्रीविस कोई भी सरजरी तो ये वो चीज़े हैं जो हर्निया की संभावना को बढ़ाती है और अगर इन पर थोड़ा कंट्रोल रखा जाए तो हर्निया के इंसिडेंस को हम कुछ कंट्रोल कर सकते हैं लेकिन इन सब के बावजूद फिर भी ये कहना मुश्किल है कि किस पेशन्ट के अंदर हर्निया बनेगा या नहीं बनेगा वर्जिश करते वक्त जिम जॉइन करते वक्त वजन उठाते वक्त ध्यान रखना चाहिए पेट पर अंड्यू प्रेशर ना पड़े उसके लिए बेल्ड और पोस्चर आप अपने सीनियर से समझें ज्यादा जोर जोर से ना खांसे और ऐसी कोई भी गतिविदी जो पेट के प्रेशर को यका यक बढ़ाती हो एकदम से बढ़ाती हो उसको ना करें तो यह कुछ जानकारी थी जो एक जनरल फॉर्म में मैं आपको देना चाहता था मैं उमीद करता हूं आपने समझा होगा के हर्निया क्या होता है और इसके निवारण के लिए सर्जिकल ऑप्शन्स क्या-क्या है आपका कोई भी सवाल हो तो मैं उपस्ते थूं जवाब देन के लिए है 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 हाँ है मैं सौगाता बंगल से कुछ कहना चाहूंगा उनका कहना है कि डॉक्टर अन्नेसेसरी टेस्ट करवाते हैं और काफी मनी मांडेड है हाँ यह वाली बात है कुछ सबके लिए तो नहीं कह सकता हर्निया के मामले में मैंने बताया आपको के ज्यादा अन्नेसेसरी टेस्ट करवाने के जरूत नहीं है डियाग्नोसेज कंफर्म करने के लिए क्लीनिकल एक्जामलेशन काफी होता है सिर्फ यह देखने के लिए के साथ में कोई एसोसियेट डि के लिए मुझको पूरी उमीद है और विशाल सपना हेलो कह रहे हैं तो हेलो मैं उमीद करता हूँ आपने शी से समझा होगा कोई आपका सवाल हो तो जरूर पूछिए मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी समझाने की और आपको अगर अच्छा लगा समझ में आया तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि राजीव जी हेलो कह रहे हैं हेलो राजीव आपका कोई सवाल हो तो बताईए कोई भी डाउट हर्निया से संबंदित या कोई और हर्निया इन तीन के अलावा आपने सुना हो एक सवाल आया है कि SGPT और SGOT का बढ़ना क्या हर्निया से संबंदित हो सकता है SGPT और SGOT लिवर से संबंदित कुछ enzymes हैं और इनके बढ़ने का हर्निया से किसी प्रकार से कोई संबंद नहीं है अगर यह बड़ी हुई है तो आपको लिवर डिजीज के बारे में सोचना होगा और गैस्ट्रोएंट्रोल्जिस्ट या फिजीशन से मिलना होगा जो फिर देखेंगे कि क्या कारण है कि बड़ी हुई है सद्धाफ फातिमा है वो जानना चाहते है जानना चाहती है कि ओर हाव लॉङ वन कें ट्रिली दीदा स्रजरी बड़ी जैसा मैंने कहा कि इंसीजन या इंप्लाइकल हर्निया है तो इनके defect छोटे होते हैं और unpredictable होते हैं इनके अंदर फसने की जादा संभावना है तो अगर किसी surgery के बाद हर्निया बना है या नाभी का हर्निया है जिसके अंदर opening छोटी होती है तो समय निकाल कर, emergency कुछ नहीं है, समय निकाल कर operation करवाईए अब जो most common हर्निया है और ingoiler हर्निया है ये अगर young age का हर्निया है तो जल्दी करवाईए क्यों क्योंकि young age का जो आग्मी है उसको physical activities काफी करनी होगी उसे अपना office जाना होगा, घर का कामकाज भी करना है, वजन भी उठाना है तो ऐसे में संभावना होती है कि भगवान न करे कभी अगर काम करते वक्त या जब वो किसी जरूरी काम में उलजा हुआ है, उस समय कुछ फस जाए तो emergency पैदा हो जाए तो as such कोई emergency surgery तो नहीं है, लेकिन advice ये रहती है कि जब भी समय मिलता हो तीन हफते, चार हफते, महीना, दो महीना सजरी करवा ले, लेकिन एक category है जो old age category है जहाँ पर 70 years, 80 years का बुज़द विक्ती है, जिसमें पहली बार पता चला है कि इंगवाइनल रीजन में हरनिया है और उसको अगर वो कोई विशेश तकलीफ नहीं दे रहा है, तो वहाँ पर हम wait and watch policy कर सकते हैं हम अराम से बाबा से कह सकते हैं, पेशन से कह सकते हैं, कि आप इस पे नजर रखी, अगर कभी इसमें दर्द बढ़ता लगे, या सूजन टाइट लगे, तो immediately दिखाईएगा वरना अपनी खांसी पे कंट्रोल रखीए, भारी वजन ना उठाएं और अपना नॉर्मल दिन चर्रय मेंटिन करें, तो शायद आपको ज़रूद नहीं पड़ेगी, उमीद करता हूँ मैं जवाब दे सका, तो और कोई प्रशन नहीं आ रहे हैं, तो उमीद करता हूँ, ये छोटा सा करेकरम सफल रहा होगा, आज आपको कुछ तो आइडिया लगा होगा, हरनिया क्या होता है, कितने प्रकार का है, और ultimately सबसे important चीज़ के इसका सिर्फ surgical treatment है, और आज कल लेपरोस्कोपी के लिउप लब्द है, तो आप से इजादत चाहूंगा, आगया चाहूंगा, धन्यवाद, नमस्कार.